नमस्कार, नॉलेज पॉइंट में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको 11 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, BiharPolice, SSC, railway जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। ये सवाल इतिहास, राजनीति विज्ञान, करंट अफेयर्स, भूगोल और विज्ञान से जुड़े होंगे। तो आइए देखते हैं आप कितने सवालों का सही सही जवाब दे पाते हैं। सवाल नंबर एक, लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? A Bahlol Lodi, B Ibrahim Lodi, C Daulat Khan Lodi, D Sikandar Lodi. इसका सही जवाब है बी Ibrahim Lodi. सवाल नंबर दो, भारत तक समुद्री मार्ग की खोज किसके द्वारा की गई थी? ए डच द्वारा, बी अंग्रेजों द्वारा, सी पुर्तगालियों द्वारा, डी फ्रांसीसी द्वारा। इसका सही जवाब है सी पुर्तगालियों द्वारा। सवाल नंबर तीन, किस जैन रचना में सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है? ए Bhagwati Sutra, बी चौदह पूर्व, सी Acharang Sutra, डी pitaka. इसका सही जवाब है ए Bhagwati Sutra. सवाल नंबर चार, विधानसभा की सदस्यता के लिए उम्मीदवार की उम्र कितने वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए? ए अठारह वर्ष, बी इक्कीस वर्ष, सी पच्चीस वर्ष, डी तीस वर्ष। इसका सही जवाब है सी पच्चीस वर्ष। सवाल नंबर पांच, भारत में पहली बार महिलाओं को मताधिकार कब प्राप्त हुआ? ए 1920 में, बी 1926 में, सी 1933 में, डी 1936 में। इसका सही जवाब है बी 1926 में। सवाल नंबर छह, संविधान की कौन सी अनुसूची में क्षेत्रीय भाषाओं का उल्लेख है? ए सातवीं अनुसूची, बी आठवीं अनुसूची, सी नौवीं अनुसूची, डी दसवीं अनुसूची। इसका सही जवाब है बी आठवीं अनुसूची। सवाल नंबर सात, लिटमस किसमें से निकाला जाता है? ए हल्दी, बी सिनकोना की छाल, सी लाइकेन, डी मशरूम। इसका सही जवाब है सी लाइकेन। सवाल नंबर आठ, कैंसर के इलाज में किस उत्कृष्ट गैस का प्रयोग किया जाता है? A helium, B argon, C krypton, D radon. इसका सही जवाब है डी रेडॉन। सवाल नंबर नौ, इनमें से किस देश ने भारत के साथ ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने का 2780 करोड़ रुपए का समझौता किया है? ए चीन, B Philippines, C Japan, D Germany. इसका सही जवाब है बी फिलीपींस। सवाल नंबर दस, इनमें से किसे लगातार दूसरी बार फीफा के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के रूप में चुना गया है? A Robert Lewandowski, B Kylian Mbappe, C Lionel Messi, D Mohamed Salah. इसका सही जवाब है ए रॉबर्ट लेवांडोव्स्की। सवाल नंबर ग्यारह, सूर्य और पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी किस तारीख को होती है? ए 22 दिसंबर को, बी 21 जून को, सी 22 सितंबर को, डी 3 जनवरी को।
इसका सही जवाब है डी 3 जनवरी को। आप में से जिन दर्शकों ने हमारे पिछले सेट में सबसे ज़्यादा सही जवाब दिए उनके नाम हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आज की सेट में आप कितने सवालों का सही जवाब दे सके हैं हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। सबसे ज़्यादा सही जवाब देने वालों का नाम हम अगले वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।